बॉलीवुड हमेशा से ही रीमेक करने के लिए काफ़ी बदनाम है। आए दिन बॉलीवुड किसी न किसी हिट मूवी की COPY करता ही रहता है। अब वह हिट मूवी साउथ की हो या फिर हॉलीवुड, बॉलीवुड कभी भी मूवीज़ की COPY करने से पीछे नहीं हटता। और आज की इस वीडियो में हम उन्हीं Bollywood Movies के बारे में बात करने वाले हैं जो कि हॉलीवुड से COPY की गई हैं। इनमें से कुछ मूवीज़ तो ऐसी हैं जिनके बारे में आप सोच भी नहीं सकते हैं कि ये हॉलीवुड की COPY हो सकती हैं। चलिए बिना आपका टाइम वेस्ट किए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। नंबर वन, पार्टनर। 2007 में गोविंदा और सलमान खान की एक बहुत ही बेहतरीन कॉमेडी मूवी आई थी, जिस मूवी में गोविंदा का कैरेक्टर भास्कर दिवाकर चौधरी को प्रिया नाम की एक अमीर लड़की से प्यार हो जाता है, जिसके बाद सलमान का कैरेक्टर लव गुरु गोविंदा को प्रिया को इम्प्रेस करने के लिए कुछ टिप्स देता है। ये मूवी गोविंदा और सलमान खान की one of the best comedy movies में से एक थी, लेकिन कुछ समय बाद जब पता चला कि इस मूवी में दिखाए गए मैक्सिमम कॉमेडी सीन 2005 की हिच मूवी से COPY किए गए हैं तो काफी ज्यादा बवाल हुआ। कॉमेडी सीन को COPY करने तक तो ठीक था, लेकिन जब ऑडियंस ने हॉलीवुड मूवी हिच को देखा तो ऑडियंस को पता चला कि हिच मूवी के कुछ सीन्स को नहीं बल्कि पूरी मूवी को ही COPY किया गया है। हिच मूवी में दिखाई गई एग्जैक्ट स्टोरी को पार्टनर मूवी में दिखाया गया है, जहां विल स्मिथ का कैरेक्टर सलमान खान ने प्ले किया था, वहीं केविन जेम्स का कैरेक्टर गोविंदा ने और एवा मेंडिस का कैरेक्टर कैटरीना ने प्ले किया था। अब इससे पहले कि हिच मूवी के मेकर्स कोई लीगल एक्शन लेते, इस मामले को कुछ ले देकर सलटा दिया गया। नंबर टू, बाजीगर। शाहरुख खान की बाजीगर मूवी तो सभी ने देखी होगी।
बाजीगर मैं बाजीगर।
ये मूवी 1993 में आई थी, जिस मूवी ने अच्छी खासी कमाई की थी। लेकिन क्या आप जानते हैं ये मूवी 1991 में आई ए किस बिफोर डाइंग की COPY है। इन दोनों ही मूवी में कास्टिंग के अलावा बाकी सब कुछ सेम है और बाजीगर मूवी के कुछ सीन में तो कपड़ों का कलर भी बिल्कुल सेम है। वैसे बाजीगर मूवी के फिल्म मेकर्स का कहना है कि ये दोनों ही मूवी ए किस बिफोर डाइंग नाम की बुक से इंस्पायर्ड है, इसीलिए ये दोनों ही मूवीज के सीन और स्टोरी बिल्कुल सेम है। हाँ भाई, माना कि स्टोरी और सीन सेम हो सकते हैं, समझ में आता है, लेकिन हॉलीवुड मूवी के सीन में दिखाए गए कपड़ों का कलर भी सेम है, ये बात कुछ हजम नहीं होती। अब बुक में कपड़ों का कलर तो मेंशन नहीं किया होगा, लेकिन यहाँ पर तो कपड़ों का कलर भी सेम है। नंबर थ्री, लाल सिंह चड्ढा। यदि आमिर खान को बॉलीवुड का हिडन जेम कहा जाए तो कुछ गलत नहीं होगा, क्योंकि आमिर खान समय समय पर काफी बेस्ट मूवीज लाए हैं, चाहे वे थ्री इडियट हो, दंगल हो या फिर सीक्रेट सुपरस्टार, ये सभी बॉलीवुड की बेस्ट मूवीज में आती हैं। और इसी तरह की बेहतरीन मूवी का सिलसिला कंटिन्यू रखते हुए आमिर खान 1994 में आई फॉरेस्ट गंप मूवी का रीमेक लाए थे, जिस मूवी का बॉलीवुड में नाम रखा गया लाल सिंह चड्ढा। वैसे ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर तो सक्सेस नहीं रही, लेकिन ये एक काफी बेहतरीन रीमेक था।
मम्मी कहती थी कि ਹੂੰ ਹਰ ਇੱਕ ਦੀ ਆਪਣੀ ਤਕਦੀਰ ਹੁੰਦੀ ਹੈ।
मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि लाल सिंह चड्ढा फॉरेस्ट गंप से बेस्ट थी या फिर आमिर खान की परफॉर्मेंस टॉम हैंक से बेहतर थी, लेकिन फॉरेस्ट गंप जैसी ऑस्कर विनिंग मूवी का रीमेक बनाना भी कोई आम बात नहीं है और लाल सिंह चड्ढा एक काफी बेहतरीन रीमेक था। अब वो बात अलग है कि बॉयकॉट के चलते ये मूवी ज्यादा नहीं चल पाई, लेकिन ये बॉलीवुड के one of the best remake में से एक है। यदि आपने अभी तक ये मूवी नहीं देखी है तो I suggest आप इस मूवी को जरूर देखें। नंबर फोर, गॉड तुस्सी ग्रेट हो। 2008 में सलमान खान की ये मैजिकल कॉमेडी मूवी आई थी। इस मूवी में सलमान खान का कैरेक्टर अरुण गॉड से काफी ज्यादा नाराज होता है,
गाड़ी क्यों तोड़ते हो? मुझे मारो, मार डालो।
इसलिए गॉड कुछ दिनों के लिए अरुण को अपनी पावर्स दे देते हैं। इसके बाद अरुण गॉड की उन पावर्स का क्या करता है ये हमें मूवी में दिखाया गया है।
अब जो भी हूँ, जैसा भी हूँ, दस दिन के लिए तो सिर्फ मैं ही हूँ।
लेकिन मैं आपको बता दूं ये मूवी 2003 में आई ब्रूस ऑलमाइटी मूवी का रीमेक है। अब गॉड तुस्सी ग्रेट हो मूवी एक रीमेक है तो जाहिर सी बात है कि इन दोनों ही मूवी की स्टोरी भी सेम होगी। लेकिन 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 गॉड तुस्सी ग्रेट हो मूवी में ब्रूस ऑलमाइटी की स्टोरी के साथ साथ कुछ सीन को भी एग्जैक्टली कॉपी कर लिया गया था, जैसे ये वाला सीन या फिर ये वाला सीन। मतलब इस मूवी के राइटर्स ने कुछ खास क्रिएटिविटी नहीं दिखाई और जैसा था वैसा का वैसा एग्जैक्टली कॉपी करके हमारे सामने परोस दिया। नंबर फाइव, तीस मार खान। सो 2010 में फराह खान अक्षय कुमार के साथ तीस मार खान नाम से एक मूवी लाई थी, जिस मूवी में अक्षय कुमार एक गांव वालों को बेवकूफ बनाकर नकली शूटिंग के बहाने सरकारी ट्रेन से खजाना लूटता है। सो ये मूवी भी यदि आप सोच रहे हैं कि बॉलीवुड की ओरिजिनल मूवी है तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, बल्कि ये मूवी 1996 में आई Italian movie after the fox movie का ऑफिशियल रीमेक थी, जिस मूवी में अक्षय कुमार ने पीटर सेलर्स का कैरेक्टर प्ले किया था, जो कि आफ्टर द बॉक्स मूवी में एक भागा हुआ कैदी था और ऐसा ही कुछ हमें तीस मार खान मूवी में भी देखने को मिला था। और जहां आफ्टर द फॉक्स मूवी में पीटर सेलर एक जहाज से खजाना चुराने के लिए एक गांव वालों को फिल्म बनाने के बहाने अपने प्लेन में इनडायरेक्टली शामिल कर लेता है और खजाना चुराने के लिए उन सभी को बेवकूफ बनाता है। वैसे मैं आपको बता दूं, after the box movie box office पर कुछ खास चली नहीं थी और फराह खान का ये कहना था कि ये मूवी भले ही हॉलीवुड में न चली हो लेकिन ये मूवी बॉलीवुड में जरूर चलेगी, लेकिन हुआ इसका कुछ उल्टा ही और ये मूवी पिट गई। नंबर सिक्स, चाची 420। सो कमल हसन की चाची 420 मूवी को तो हम सभी ने बचपन में काफी एंजॉय किया होगा।
चुपड़ी चुपड़ी चाची। चुपड़ी चाची में चपड़ी।
इस मूवी के मेकर्स के अकॉर्डिंग चाची 420 1996 में आई अवई शानमुगी मूवी का रीमेक है, जिस मूवी में भी कमल हसन ने ही लीड रोल प्ले किया था।
நேயர்களுக்கு என்ன சொல்ல முடியுமா?
இல்ல இருங்கோ.
लेकिन मैं आपको बता दूं, कमल हसन की ये दोनों ही मूवी एक्चुअली में ओरिजिनल नहीं है। कमल हसन की ये दोनों मूवी 1993 में आई मिसेस डाउटफायर नाम की मूवी की COPY है। मिसेस डाउटफायर मूवी में दिखाई गई स्टोरी को थोड़ा बहुत चेंज करके और हिंदी मिर्च मसाला लगाकर चाची 420 के नाम से हमारे सामने परोसा गया। लेकिन जब आप मिसेस डाउटफायर मूवी देखेंगे तो आपको क्लियरली पता चल जाएगा कि इसी का COPY करके हमारे सामने चाची 420 मूवी बनाई गई है। सच में चाची तो 420 निकली। Number seven Ghajini. Well Aamir Khan की गजनी मूवी को तो हम सभी ने काफी एंजॉय किया था, पर एक दुख हमेशा से था कि कल्पना बिना ये जाने मर गई कि आमिर खान ही संजय सिंघानिया है।
तो साला ये दुख का खत्म नहीं होता बे।
वेल, तो इस मूवी को देखकर लोगों को लगता था कि ये मूवी तमिल मूवी का रीमेक है और तमिल वर्जन में भी इस मूवी का नाम गजनी था और इन दोनों ही मूवी को ए आर मुरुगदॉस नाम के डायरेक्टर ने डायरेक्ट किया था। लेकिन ए आर मुरुगदॉस ने ये नहीं बताया था कि ये दोनों ही मूवी सन 2000 में आई मोमेंटो मूवी का COPY है। और आप क्लियरली स्क्रीन पर देख सकते हैं कि मोमेंटो मूवी और इस गजनी मूवी में कितनी ज्यादा सिमिलैरिटी है। Number eight Dhamaal. So Dhamaal Bollywood की best comedy cult classic movie है, जो यदि आज भी टीवी पर आ जाए तो हम सभी अपना काम छोड़कर इसे देखने बैठ जाते हैं। बस उस समय टीवी पर मम्मी का अनुपमा ना आ रहा हो। लेकिन यदि मैं आपसे कहूं कि इस मूवी को भी हॉलीवुड से COPY किया गया है तो क्या आप मानोगे?
नहीं।
अब मुझे पता है ये मानना थोड़ा मुश्किल है, लेकिन मैं आपको बता दूं ये movie it's a mad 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 world movie का रीमेक है। ओह कितने मैड हैं। इस मूवी में भी एक टकले आदमी का एक्सीडेंट हो जाता है और वे कुछ लोगों को पैसे का एड्रेस बताकर मर जाता है और साथ ही ये प्लेन वाला सीन भी एग्जैक्ट हॉलीवुड मूवी से COPY किया गया है। नंबर नाइन, एक रुका हुआ फैसला। हाँ मुझे पता है आप में से 99% लोगों ने ये मूवी नहीं देखी होगी और शायद कुछ लोगों ने तो इस मूवी का नाम सुना ही नहीं होगा, क्योंकि ये मूवी 1986 में आई थी, जिस मूवी में बताया गया था कि एक लड़के पर उसके पिता के मर्डर का इल्जाम लगा है। अब उस लड़के ने मर्डर किया है या फिर नहीं, ये पता लगाने की जिम्मेदारी हाई कोर्ट 12 लोगों को देती है। इस पूरी मूवी में राउंड टेबल कन्वर्सेशन ही बताई गई है और हिंदी सिनेमा में राउंड टेबल कन्वर्सेशन का कॉन्सेप्ट काफी कम है, इसलिए इस मूवी के बारे में ज्यादा लोगों को नहीं पता। ये मूवी 1957 में आई 12 एंग्री मैन जैसी मास्टरपीस मूवी का रीमेक थी। इन दोनों ही मूवी की स्टोरी एग्जैक्ट सेम है, बस ये मूवी हिंदी सिनेमा में बनी है तो यहाँ पर थोड़ी सी इंडिया को देखते हुए क्रिएटिविटी दिखाई है। उसके अलावा इस मूवी की स्टोरी हॉलीवुड मूवी से एग्जैक्ट सेम है।
Number ten Rocky Handsome. John Abraham की Rocky Handsome Korean movie the man from nowhere का ऑफिशियल रीमेक है। इस मूवी को जिस तरह से बॉलीवुड में अडेप्ट किया गया था, उस हिसाब से ये मूवी अच्छी खासी पॉपुलैरिटी डिजर्व करती थी। इस मूवी में दिखाए गए एक्शन सीन को भी काफी बेहतरीन तरीके से कोरियोग्राफ किया गया था। मेरे ओपिनियन से ये मूवी काफी बेहतरीन रीमेक था, लेकिन जॉन अब्राहम की ये रॉकी हैंडसम मूवी कुछ खास सक्सेस नहीं हो पाई और मुझे पता है आप लोगों में से भी काफी कम लोगों ने ये मूवी देखी होगी, लेकिन जिन्होंने भी ये मूवी देखी है उन्हें पता है कि ये मूवी कितनी औसम है। और हाँ, यदि आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना और उसके बाद यदि सब्सक्राइब करना हो तो आपकी मर्जी।